क्या आज पूनम पंडित सॉफ्ट हिंदुत्व खेल रही हैं? क्या मजबूरी आई पूनम पंडित को?
आप क्यों लेके आ रहे हैं? आप क्यों सवाल कर रहे हैं?
क्या मजबूरी आई कि आज वो सॉफ्ट हिंदुत्व खेलने में मजबूर हो गई?
आप क्यों सवाल कर रहे हैं? आप क्यों आपने सवाल मुझसे क्यों किया?
मजबूरी है, कुछ कुछ मजबूरी है क्या अपनी इमेज सुधारना चाहती हैं आप?
अगर आप मेरी इमेज ऑलरेडी सुधरी हुई है, मैं आतंकवादी नहीं हूँ, भ्रष्टाचारी नहीं हूँ, दलाली नहीं खाई मैंने।
पूनम पंडित की अगर बात करें, चुनाव हार गई हैं तो कहीं ना कहीं ये भी जान रही हैं कि सॉफ्ट हिंदुत्व अभी देश में जरूरी हो गया।
क्यों?
rahul gandhi भी मंदिर दौड़ रहे हैं, आप भी बागेश्वर धाम दौड़ रही हैं।
करेक्ट करेक्ट, वो तो पहले से ही जाते हैं।
तो बागेश्वर धाम अपनी इमेज को बचाने के लिए पूनम पंडित जा रही हैं, क्या बाबा से मिल रही हैं अपनी इमेज को बचाने के लिए?
दुनिया को पता क्यों? क्यों मैं तो पहले से जाती हूँ? क्यों मैं तो वृंदावन पहले से ही जाती हूँ।
हाँ।
अब देखिए मेरी वृंदावन की कितनी फोटो, मैं किसान आंदोलन में भी नहीं थी, मेरे परिवार पूजा करता है।
आप, आप कौन सी इमेज बनाना चाह रही हैं? एक इमेज तो आपकी है कि चलिए किसान में आपने अच्छा काम किया वहाँ पे, लेकिन आप कह रहे हैं कि सब टुकड़े टुकड़े गैंग कांग्रेस में एकजुट हो गए, तो आप, आप कौन सी इमेज बना रही हैं?
मुझे तो अगर मेरे सनातन धर्म से किसी भी कांग्रेसी नेता को तकलीफ है, है तो नहीं।
हाँ।
आप दिखा सकते हैं किसी कांग्रेस के नेता का वीडियो या कोई ट्वीट मुझे दिखा सकते हैं जिन्होंने मेरा विरोध किया हो कि मैं सनातन धर्म को क्यों मानती हूँ, गुरु को क्यों मानती हूँ, बागेश्वर धाम को क्यों मानती हूँ? नहीं दिखा सकते। फिर भी मैं आपको बोलती हूँ, अगर मेरे बागेश्वर धाम जाने से या मेरी निष्ठा मेरे धर्म में है, सनातन में, उस निष्ठा से किसी को तकलीफ है, दिक्कत है, तो फिर मेरी ऐसी राजनीति करने का क्या फायदा है? राजनीति एक अलग पड़ाव है, धर्म एक अलग विषय है। मैं सनातन धर्म से हूँ, पूरी निष्ठा रखती हूँ।
मतलब बागेश्वर धाम से इतना प्रेम है कि कांग्रेस छोड़ने को भी तैयार है पूनम पंडित,
हाँ बहुत है, इसमें क्या है। मैं राजनीति छोड़ने को तैयार हूँ कि अगर मुझे सनातन धर्म मानने के लिए अगर मुझे मना किया जाता है, मेरे धर्म को मुझे मानने के लिए अगर मना किया जाता है किसी भी फिर तो अगर किया जाता है तो मैं राजनीति छोड़ने के लिए तैयार हूँ।
कांग्रेस छोड़ने को तैयार है, बिल्कुल। हाँ, नहीं, धर्म मा-, मानने के लिए कहीं कोई पार्टी में मना नहीं है, बिल्कुल। हाँ। बागेश्वर धाम की जो वीडियो आती है, जी, हाँ, जो वीडियो आती है वो bjp के सपोर्ट में और कहीं ना कहीं कांग्रेस विरोधी वीडियो रहती है, फिर भी आप कांग्रेस नेता होने के तर्ज पे आप वहां जाती हैं।
अगर मुझे कोई ये बोले कि आप देखिए, मैंने मैंने कभी भी उनका बयान कांग्रेस के विरोध में नहीं देखा, लेकिन
हाँ, तो क्या आपका संपर्क क्या bjp के कुछ नेताओं से भी इस तरीके का है?
अरे आप तो पहले से बोलते हो मुझे इन चीजों को, आप ही आए थे ना भाग करके इंटरव्यू करने जब मेरा पोस्टर वायरल हुआ था, लेकिन मैंने क्या बोला, समय सब दिखाता। रही बात पार्टी, राजनीति, राजनीति और एक धर्म दोनों एक अलग विषय है। मेरी आस्था है बागेश्वर धाम में, मैं जाती रहूंगी, और मेरी आस्था है वृंदावन में, मेरे घर में आप देखिए जाकर के नीचे मंदिर में छोटे से, से पूजा होती है भाई ठाकुर जी की, है मेरे धर्म में मेरी आस्था, मैं जाती रहूंगी।
नहीं, मेरे क्या ठीक है, लेकिन बिल्कुल नहीं, हमने नहीं रोकेंगे, नहीं रोकेंगे, नहीं रोकेंगे, नहीं रोकेंगे।
आप क्या रोक लेंगे? कोई राजनीति पार्टी रोकेगी क्या? danish anzar मुझे रोकेगा?
आप, आपका धर्म है, आप माने, हमारा धर्म है, हम मानेंगे, हमारा धर्म है, हम मानेंगे, आपका धर्म है, आप मानेंगे।
फिर फिर आप होते कौन है? आप होते कौन है मुझसे पूछने वाले? आप, मैं अगर आपके धर्म के लिए, सुनिए, मुझे किसी के धर्म से कोई तकलीफ नहीं है, मुझे किसी के धर्म से कोई तकलीफ नहीं, लेकिन मैं अपने धर्म के प्रति पूरी निष्ठा रखती हूँ और अपने धर्म के प्रति पूरी निष्ठा रखूंगी।
लेकिन दो साल से आपसे लगातार बातचीत, सुनिए, दो साल से मैंने इतने सारे इंटरव्यूज पूनम पंडित के किए, कई वीडियोस यूट्यूब पे मौजूद है, आप उठा के देखिएगा। पूनम पंडित ने एक बार भी अपने धर्म को लेकर या किसी धर्म को लेकर इस तरह की बात नहीं की। जो आरोप bjp पे लगते हैं कि वो राजनीति में धर्म को ले आती है, तो क्या पूनम पंडित, अब सुनिए सुनिए, आप नहीं ला रही है, अरे रुक जाइए, दो साल से आपका, सुनिए सुनिए, दो साल से, दो साल से हमने इनका कई इंटरव्यू किया, धर्म कहीं नहीं आया।
मैं नहीं धर्म को लाने वाली, मेरा धर्म की निष्ठा अलग है, राजनीति मेरी अलग है, मेरे पास बहुत मुद्दे हैं, मेरे पास बहुत मुद्दे हैं।
क्या आज पूनम पंडित सॉफ्ट हिंदुत्व खेल रही हैं? क्या मजबूरी आई पूनम पंडित को, क्या मजबूरी आई कि आज वो सॉफ्ट हिंदुत्व खेलने में मजबूर हो गई?
आप क्यों लेके आ रहे हैं? आप क्यों सवाल कर रहे हैं? आप क्यों सवाल कर रहे हैं? आप क्यों सवाल कर रहे हैं मेरे धर्म के प्रति?
क्या मजबूरी है आपको? हाँ,
आप क्यों कर रहे हैं? क्या मैंने बोला आप मुझसे सवाल कीजिए धर्म को लेकर? नहीं ना।
मजबूरी है कुछ, कुछ मजबूरी है क्या?
आपने सवाल मुझसे क्यों किया?
अपनी इमेज सुधारना चाहती हैं आप?
अगर आप, मेरी इमेज ऑलरेडी सुधरी हुई है, मैं आतंकवादी नहीं हूँ, भ्रष्टाचारी नहीं हूँ, दलाली नहीं खाई मैंने, समझ में आई? मेरी ऑलरेडी इमेज सुधरी हुई है, कैरेक्टर खराब नहीं है मेरा, चरित्र खराब नहीं है, भ्रष्टाचारी नहीं हूँ, किसी ने एक रुपए की दलाली मैंने नहीं खाई है। अगर किसी की इतनी औकात है तो मुझे आकर के बोले कि पूनम पंडित ने मुझसे पांच रुपए खाए, तो मुझे सुधारने की जरूरत नहीं। दूसरी बात रही बात, आपने क्यों
आम आदमी पार्टी पे यही आरोप लगाती थी कि आम आदमी पार्टी अब गुजरात में सॉफ्ट हिंदुत्व कर रही है, तो इन्होंने देखा कि क्या नतीजे हो रहे हैं। पूनम पंडित की अगर बात करें, चुनाव हार गई हैं, तो कहीं ना कहीं ये भी जान रही हैं कि सॉफ्ट हिंदुत्व अभी देश में ज़रूरी हो गया।
क्यों अरे अरे वो तो पहले से ही जाते हैं, अरे वो तो पहले से ही जाता है।
rahul gandhi भी मंदिर दौड़ रहे हैं, आप भी बागेश्वर धाम दौड़ रही हैं,
अरे मैं वृंदावन बचपन से जाती हूँ, छोटी थी, मेरी उम्र बारह चौदह साल, मैं तब से वृंदावन धाम जाती हूँ। जैसे जैसे आप देखते हैं कोई धर्म गुरु कोई फेमस होता है, चर्चित होता है, बिल्कुल भी नहीं।
क्या अंधविश्वास की चपेट में तो नहीं है?
क्यों मेरी आंखें नहीं है? मैं अंधविश्वासी होती तो सबसे पहले और चार धर्मों को टारगेट करती, मैंने नहीं किया। मैं सभी धर्मों का सम्मान करती हूँ, मुझे किसी के धर्म से कोई तकलीफ नहीं, लेकिन मैं अपने धर्म के प्रति बहुत निष्ठावान हूँ, ये ध्यान रखना। मैंने आपको नहीं बोला, और आप होते कौन है मुझसे पूछने वाले ये चीज कि आप वहां क्यों गई? तुम रोकोगे क्या मुझे वहां जाने से? तुम होते कौन है मुझे रोकने वाले? तुम्हारे धर्म, तुम्हारे धर्म में तुम अपनी निष्ठा रखते हो।
नहीं, मैं रोक नहीं रहा हूँ। आपके ही कांग्रेस उनकी कई वीडियो, जिस बाबा के पास आप जाती है ना, काट काट के इनकी, इनके IT cell वाले कई उनकी वीडियो उन्हें बदनाम करते हैं, उनकी वीडियो वायरल करते हैं, तब आप नहीं बोलती हैं।
आप दिखाइए, आप दिखाइए, आप दिखाइए, दिखाइए आप मुझे ऑन कैमरा, आप ऑन कैमरा दिखाइए, देश देखेगा, देश देखेगा।
हाँ आप देख लीजिए, कई वीडियो देख लीजिए आप। आपने जो फोटो, जिस, जिस फोटो को आप, सुनिए सुनिए, थोड़ा शांति शांति, थोड़ी शांति रखिए पूनम।
और एक बात बताऊं, एक एक कमर करके एक पत्रकार है, और ये फोटो पहले नहीं, मेरी मेरी पहली फोटो नहीं है ये, इससे चार बार भी मैं वहां गई हूँ, कोई फोटो इस तरीके की मेरी नहीं वायरल की गई, सिर्फ यही फोटो एक कमर करके पत्रकार है उन्होंने डाली।
हाँ
क्या ये पूनम पंडित ही है? हाँ मैं हूँ, आपको कोई आपत्ति?
चलिए एक, एक देखिए आपको ठीक है,
हूँ मैं रहूंगी। तुम होते कौन हो भाई? मैं सभी का सम्मान करती हूँ, ये एक अलग विषय है। मैं संविधान को मानती हूँ, ये अलग विषय है। मेरी अपने धर्म में निष्ठा है, ये एक अलग विषय है।
क्या आप अभी कैमरे पे ये कहेंगे?
आप मेरी राजनीति कैरियर में क्यों धर्म को लेके आ रहे हो भाई?
सुनिए सुनिए सुनिए, हमें हम ठीक है, हमें हमें तो पूरा डाउट हो रहा है कि पूनम पंडित हो सकता है कि आने वाले समय में जिस तरह अभी अभी सॉफ्ट हिंदुत्व, पहले किसान किसान जपती थी, मुसलमान जपती थी, सॉफ्ट हिंदुत्व अब धीरे धीरे आ गई, और अब आगे चल के क्या वो राइट विंग हो जाएंगी, क्या वो bjp भी ज्वाइन कर सकती है, क्या इसकी गारंटी आप देंगे?
मेरा धर्म है, मैं मानूंगी। अब तुम करे जाओ, मेरे में तो कोई फर्क, आपको तो जब भी लग रहा था, मैं मैंने कभी भी मैंने कभी किसी धर्म की राजनीति नहीं की।
आप, आप bjp ज्वाइन करेंगे?
आप सुनिए, आप तो जब भी बोल रहे थे, आप तो जब भी बोल रहे थे जब मेरा फोटो वायरल हुआ था कि पूनम पंडित तो bjp ज्वाइन करने वाली, तुम्हारे तो तुम्हारे मुंह पे तो ऐसा तमाचा समय ने मारा, आपको पता लग गया कि मैं कौन सी पार्टी में हूँ, फिर लग गया ना पता, ऐसे ही समय आपको फिर से तमाचा मारे।
आप bjp ज्वाइन कर रही हैं, आप योगी जी के संपर्क में नहीं है?
नहीं, बिल्कुल नहीं। और दूसरी बात, ऑन कैमरा बोल रही हूँ, योगी जी सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री नहीं है, मेरे सूबे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। अगर मुझे जनता के लिए किसी काम के लिए जाना पड़ेगा योगी जी के यहाँ पर तो मैं जाऊंगी, इस बात को मैं बोल देती हूँ, क्योंकि इस सूबे के मुख्यमंत्री योगी जी हैं, स्पेशल भारतीय जनता पार्टी के नहीं है, मेरे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। समझ में आया?
क्या लग रहा है?
जनता के काम के लिए अगर मुझे योगी जी के पास जाना हुआ तो मैं जरूर जाऊंगी, अगर मुझे गृह मंत्री जी के पास जाना हुआ तो भी मैं जाऊंगी, अगर जनता के काम के लिए जाना हुआ, क्योंकि वो स्पेशल एक पार्टी के नहीं है, सूबे के हैं।
जिस बेबाकी से, चलिए आखिरी सवाल पे आते हैं।
ये आपको समझ नहीं आता, पढ़े लिखे नहीं, अनपढ़ है क्या आप? आपको पता नहीं है कि पूरे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री है वो? क्या वो मुझे भगा देंगे? क्या वो मेरा काम नहीं करेंगे? अगर मेरे, मुझे किसानों की वजह से जाना हुआ तो क्या वो किसानों की बात नहीं सुनेंगे?
ये भी खबर आती है कि जो पर्सनल ताल्लुक होते हैं कांग्रेस नेताओं से ज़्यादा आपके bjp के नेताओं से पर्सनल ताल्लुक अच्छे हैं।
देखिए, मेरे जो ताल्लुक हैं, मैं bjp के नेताओं को ही नहीं, मैं किसी भी नेता को पहले जानती नहीं थी जब आंदोलन में आई। आपको मैं क्लियर कर दूं, आंदोलन में आई, पार्ट, पार्टी में किसने कहा, किसने कहा?
तो संपर्क bjp वाले से ज़्यादा कैसे हो गया? हाँ, ऐसा तो नहीं है तन इधर दिल उधर मन उधर।
आप ये बताइए, एक भी bjp के नेता से ये बता दीजिए कि अगर मेरे पर्सनली किसी से संबंध हो, आप एक का भी नाम बता दीजिए। हाँ, जब मैं सार्वजनिक प्रोग्रामों में जाती हूँ तो वो लोग भी वहाँ पे जाते हैं, मैं भी जाती हूँ तो नमस्ते राम राम सबसे हो जाती है। अभी सिकंदराबाद राजा रामपुर में मैं एक प्रोग्राम में गई थी, वहाँ bjp के विधायक जो हैं आए थे, दादरी से विधायक जो हैं जिनका बायकाट किया गया था, नागर जो हैं उनका वो आए थे, ऊर्जा मंत्री आए थे उत्तर प्रदेश के, भाई सबसे नमस्कार करती हूँ।
चलिए ठीक है, चलिए अब चलिए अब तो पूनम पंडित कट्टर सनातनी हो गई हैं।
अभी मेरे अभी पच्चीस तारीख को, वो तो मैं पहले से हूँ, वो तो मैं, मैं सनातनी पहले से हूँ, मैं सनातनी पहले से हूँ, मैं सनातनी पहले से हूँ।
अब बयान से भी नहीं नहीं अब बयान से दिख रहा है कि अब बागेश्वर धाम का असर है आप पे, बागेश्वर धाम का असर है।
आप मुझे नहीं बताएंगे कि मैं क्या हूँ। सनातनी मैं पहले से हूँ, सनातन, सनातन धर्म में मैंने जन्म लिया है।
तो क्या अब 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 किसी दलित के दलित दलित के लिए, किसी मुसलमान के लिए अब पूनम पंडित आवाज उठाएंगी?
मैं तो सच की आवाज़ हमेशा उठाऊंगी। मेरे लिए तो देश की बेटियां बेटियां हैं। मैंने तो बेटी की, दलित की भी आवाज़ उठाई थी, मनीषा वाल्मीकि की आवाज़ उठाई, delhi में जो हुआ वो उनकी आवाज़ उठाई, मुरादाबाद में बेटी अगवा कर ली गई थी उसकी आवाज़ उठाई, और मैंने सही बात के लिए देश में हर बार आवाज़ उठाई, आगे भी उठाऊंगी, आगे भी उठाऊंगी।
लेकिन आपको ही पता बागेश्वर धाम जो है विवादों में रहा है शुरू से, तो आपको नहीं लगता कि विवादों से बचना चाहिए?
देखिए, वो बेशक विवादों में रहे, नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, नहीं, क्यों?
कई मंदिर है, कई जगह आस्था है, आप वहाँ जा सकते हैं।
मेरा मन मैं वहीं जाऊं और हर रोज जाऊं। आप कौन होते हैं मुझसे पूछने वाले? रही बात राजनीति मेरा कैरियर, सामाजिक मेरे काम, मैं जैसे लोगों की आवाज़ उठाती आई हूँ, सच की आवाज़ मैं हमेशा उठाऊंगी, लेकिन अपने धर्म के प्रति पूरी निष्ठा रखूंगी, ध्यान रखना। लेकिन मैं आवाज़ सबकी उठाऊंगी, क्योंकि लोकतंत्र देश है, लोकतंत्र देश में सभी धर्मों को मान्यता दी गई है। देश की बेटी के साथ अगर अत्याचार होता है, बलात्कार होता है, तो मैं उनके साथ भी खड़ी रहूंगी। देश के नौजवान, मैं उनकी जात देख करके नहीं खड़ी होंगी, मैं उनका धर्म देख करके नहीं खड़ी होंगी। मैं वो देश के नागरिक हैं और हम विपक्ष में हैं, इस हैसियत से मैं विपक्ष का कर्तव्य बनता है कि वो आवाज़ उठाए। और मैं किसान की राष्ट्रीय प्रवक्ता भी हूँ, किसान आंदोलन को मैंने नेतृत्व भी किया है, तमाम पंचायतों का नेतृत्व मैंने किया है। एक किसान जात की हैसियत से मैं हर व्यक्ति की देश में आवाज़ उठाने की ताकत और हिम्मत रखती हूँ। इससे मुझे आप नहीं रोक सकते हैं, कोई नहीं रोक सकता, ना मेरी पार्टी रोक सकती है, ठीक है।
नहीं, हम तो रोके ही नहीं। आप जब किसान आंदोलन छोड़ के आ गए हम तब भी नहीं रोके।
दूसरी बात, मेरे धर्म, देखिए आप झूठ बोल रहे हैं, आप झूठ बोल रहे हैं।
आप कांग्रेस में चली गए, bjp में जाने जाते जाते तब भी हमने नहीं रोका आपको।
मैंने किसान आंदोलन कभी नहीं छोड़ा था, आप झूठ बोल रहे हैं। इस बात को रिकॉर्ड उठा करके देखिए, पांच तारीख की पंचायत में जो हुआ था, नहीं यूनियन में नहीं, मैं टिकैत यूनियन में कभी थी नहीं, रिकॉर्ड उठाइए।
किसान यूनियन को तो आपने छोड़ दिया ना, टिकैत।
मैं यूनियन को छोड़ा था भानु जी की, क्योंकि वो बॉर्डर छोड़ करके भाग गए थे, इसलिए मैंने यूनियन को छोड़ा। जो किसानों को छोड़ करके भाग गए थे इसलिए मैंने उनका यूनियन छोड़ा। क्या मैंने ये गलत किया? नहीं ना। जो किसानों को छोड़ करके भाग गया हमने उनको छोड़ दिया।
ठीक है, आपने ठीक है
दूसरी बात, पाँच तारीख को जो पंचायत में हुआ था उसके बाद भी नौ तारीख का आप रिकॉर्ड उठा करके देखना, किसान पंचायत को संबोधित करके आई थी भोजपुर मुरादाबाद में, करनाल में किसानों ने कलेक्ट्रेट को जो है घेरा हुआ था, ताला डाला हुआ था, वहां भी गई थी।
ठीक है ठीक है, आपने आप आपने सियाना में चुनाव लड़ा, आपने सियाना छोड़ दिया।
मैंने किसान को नहीं छोड़ा हुआ।
सुनिए सवाल स, अरे स, सवाल सब यही दिक्कत है, यही दिक्कत है कांग्रेस के नेताओं में, यही दिक्कत।
किसने कहा? किसने कहा? किसने कहा? किसने कहा? अभी किसने कहा? आप कैसे झूठ बोल रहे हैं? झूठ क्यों बोल रहे हैं?
पूरा सवाल सुन लें, पूरा सवाल सुन लें, पूरा सवाल सुन लें आप, आप पूरा सवाल सुनेंगे।
झूठ क्यों बोल रहे हैं? सियाना छोड़ दिया, झूठ कैसे बोला आपने? आपने झूठ क्यों बोला? आपने झूठ क्यों बोला?
पूनम पंडित सियाना से चुनाव लड़ा, सियाना छोड़ दिया।
आपने झूठ क्यों बोला? आपने झूठ बोला?
पूनम पंडित गाजीपुर में किसान आंदोलन जिस किसान संगठन से जुड़े उसे छोड़ दिया।
किसने बोला? हाँ बिल्कुल छोड़ा।
पूनम पंडित
जो भाग गए, जो भगोड़े थे उनको छोड़ा। क्यों छोड़ करके गए थे वो बॉर्डर? जब 26 जनवरी पे ये सब हुआ था वो बॉर्डर छोड़ के भाग गए थे, इसलिए उनको छोड़ा।
ठीक है,
और रही सियाना छोड़ने वाली बात, सुनिए सियाना आप झूठ बोल रहे हैं,
हम्म, और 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 बात रही कांग्रेस की, तो क्या पूनम पंडित कभी कांग्रेस भी छोड़ेंगी? ये इसका जवाब दीजिए।
ये तो तुम लोगों की आदत ज्यादा खराब हो गई है, हम लोगों ने ही तुम्हारी आदत ज्यादा खराब कर दी है। आपको किसने बोला मैंने सियाना छोड़ा है? अभी दस दिन पहले मैं सियाना में थी और हमारे यहाँ पर जब यात्रा निकाली गई और पूरे विधानसभाओं पर जो आ, ये दिए गए ज्ञापन, मैं दे करके आई अपनी विधानसभा पे। अभी एक बेटी का वहां पे हत्या हो गई बलात्कार करके, जैसा कि उनके परिवार वालों का कहना, एसएसपी से मिली, उनके परिवार में गई मिलने के लिए, उनसे एसएसपी से मिली, उनको बुलाया एसएसपी ऑफिस में। आप कैसे कह रहे हैं कि मैंने सियाना छोड़ दिया? शर्म नहीं आती आपको झूठ बोलते हुए?
दोबारा दोबारा जाएंगी चुनाव लड़ने वहाँ?
देखिए, मैं चुनाव लड़ना मेरा विषय नहीं है, मेरा विषय है आवाज़ उठाना। जब उनके वहाँ के लोगों को मेरी ज़रूरत होती है तो मैं बिल्कुल जाती हूँ। अभी जब कोई गमी हो जाती है या कोई मुझे वहाँ बुलाता है जाती हूँ, क्यों नहीं जाऊँगी?
चलिए, आप जाती हैं तो अच्छी बात है, नेता का ये कर्तव्य होना चाहिए कि समाज में जाना चाहिए, अपने क्षेत्र में देखना चाहिए, बहुत अच्छी बात है।
आप क्यों गलत गलत क्यों फैलाते हो? आप जाना चाहिए, जाती हूँ मैं तो जाती हूँ, ज्ञापन देने जाती हूँ।
चलिए,
आप कैसे फैला रहे हो?
नहीं आपकी आदत जिस तरह छोड़ने की थी तो हमें लगा शायद आपने सेना भी छोड़ दिया।
और आप ये बताइए, ऑन कैमरा prb news के जो दर्शक है वो देख रहे हैं, किसानों को, किसान आंदोलन को बीच में छोड़ करके भागने वाले भानु जी, किसान यूनियन भानु वाले जो थे, चिल्ला बॉर्डर को छोड़ करके भाग गए थे 26 जनवरी से, और हमने उनको छोड़ दिया।
ठीक है,
क्या ये गलत था? सही था? गलत था सही था?
ठीक नहीं, मेरा सवाल है, आपका जवाब है, यही तो लोकतंत्र है।
ठीक ठीक नहीं, ये बताइए आप मुझे बताइए सही था गलत था?
हमारा काम है सवाल करना, आपका काम है जवाब करना।
सुनिए, ये सही था गलत था? जिन्होंने, आप कैसे गुंडागर्दी कर सकते हैं?
गुंडागर्दी ना आप कर सकती ना हम कर सकती है। आप जबरदस्ती बुलवाना चाह रही है।
तुम्हारा तो अच्छा ये गलत किया मैंने?
हाँ।
अगर उन्होंने किसानों को छोड़ दिया, मैंने उनको छोड़ दिया, मैंने गलत किया? आप ये कहना चाहते हैं? आप ध्यान से रिकॉर्ड कीजिएगा।
नहीं, मैं क्यों कहूंगा, मेरा काम है सवाल करना, आपका काम है जवाब देना।
फिर आप ध्यान से देखिए, ये कह रहे हैं कि चिल्ला बॉर्डर से भागने वाले यूनियन वाले लोग, मैंने उनको छोड़ दिया था और मैंने आंदोलन नहीं छोड़ा।
आप जवाब दीजिए।
ये कह रहे हैं कि ये गलत किया आपने। बताइए मैंने क्या गलत किया अगर मैंने ये आंदोलन को नहीं छोड़ा? क्या ये मैंने गलत किया? आप बताना इस बंदे को।
तो आप छोड़ा तो पकड़ा भी तो नहीं किसी को, टिकैत को पकड़ लेते आप, आपने तो टिकैत को भी नहीं पकड़ा।
क्यों पकड़ू मैं किसी को? क्यों पकड़ू मैं? क्यों पकड़ू मैं? क्यों पकड़ू?
हाँ।
मुझे जरूरत क्या है? मेरे लिए देश के जन अन्नदाता मेरे सपोर्ट में रहे, बेटियां मेरी सपोर्ट में रहे, और मेरे लिए वही काफी है।
चलिए, यही खूबसूरती है। बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत करने के लिए पूनम बड़ी। यही देश की खूबसूरती है, लोकतंत्र इसी का नाम है, लोकतंत्र इसी से मजबूत होता है कि हम सवाल करें और हमें उसका जवाब मिले। खूबसूरती है जब भी समय लेते हैं पूनम पंडित, बिल्कुल समय देती हैं और बेबाक तरीके से अपने सवालों का जवाब देते हुए नजर भी आते हैं। हालांकि विवादों में तो हमेशा रहती हैं, कभी कोई तस्वीर वायरल हो जाती है, कभी कोई वीडियोज़ वायरल हो जाती है, कभी इनके टिकटॉक तक वायरल हो जाती है। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही, मिलता है अगली वीडियो से, बने हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।